सभी सख्यों सहेलियों श्रोताओं को राजुल और कम्मो का नमस्कार नमस्कार राजुल दीदी आपको तो प्रणाम कहेंगे अच्छा देखो बहजाई अब ये छोटे बड़े का जगणा तो छोड़ो बहजाई हैं तो बहजाई ही रहेंगे और बहजाई को थोड़ा मान देना ही पड़ता है क्यों सक्यों बताइए अश्रोताओं से भी हम बूच रहे हैं भाई बहजाई तो उसको तो सम्मान देना ही देना होगा लेकिन हमें ये भी तो बताना होगा ना कि आज हम कारिक्रम में क्या क्या लेकर आएं और कारिक्रम में हम जो जो लेकर आए हैं सबसे बढ़ियां चीज पता है राजुल देदी क्या है क्या भाई आज कथा सुधा है अरे उसका तो अंतजार हमारे कितने सारे साथी कर रहे हैं और आज हम सुनेंगे कहानी ताई का दूसरा भाग साथी भरोसा जो मुझे आप पर बहुत है और हमें भी आप पर बहुत है भाबी लेकिन भरोसा जो है वो जीवन की पूंजी होती है और इस पूंजी के बारे में हमारे साथियों ने बहुत कुछ कहा है और ये पूंजी जो कमाना जो होता है ना सहेजना जो होता है बड़ा कठिन काम होता है राजुल दिदी अब जीवन भर की पूंजी होती है या बिल्कुल भरोसा हाँ और साथ ही सखी विशेश में खिलाडी दीपिका ठाकुर के बारे में थोड़ी जानकारी लेंगे हम और आज है विश्व जय विवेदता दिवस तो सभी सुनने वालों को बहुत धेर सारी बधाई इसके बारे में भी हम बात करेंगे हाँ राजुल दिदी कितना सही कह रहा था ये गीत प्रकृति की छटा जब देखते है न तो यह जो अंतरमन है न चोरी चोरी क्या खुल के गीत गाता है लेकिन यह जो प्रकृति है यह कई रंगों से सजी हुई है बिलकुल वो तो है ही और जो यह सजी धजी प्रकृति है य या ऐसा नहीं कह सकते कि कोई खाली एक चीज जो है वही सबसे ज़्यादा महतुपूर्ण है या उसी का अस्तित्व सबसे ज़्यादा जरूरी है मतलब इस प्रकृति में विशेले जीव भी हैं छुटे छुटे बैक्टीरिया भी हैं विशाडू भी हैं कीटारू भी हैं पे एक अलग अस्तित्व है और वो जरूरी भी है हमारी जीव जैविक शृष्टी के लिए बिलकुर और इसी बात को हमें ज्यादा से ज्यादा इस पारे में लोग जाने और समझें और इसके महत लोगों पहचाने इसलिए जैविविद्धिता दिवस मनाया जाता है जो कि हमारी प्रत्वी पर खिलता है बनस पत्यों के रूप में पेड़ पौधों के रूप में और हमने जैसा कि कहा सब बैक्टीरियाज भी है वो भी इसी का हिस्सा है और तो और हम मनुष्य भी इसी यह जो जैविविद्धिता है ना इसी का एक हिस्सा है या अंग है लेकिन य कम पर्यावरन संतुलन बनाए रखने में जैविविद्धिता का महात्व समझा गया और इसी को देखते हुए संयुक्तराष्ट संग के तत्वावधान में 1902 में ब्राजील के रियो डियनेरियो में आयोजित हुआ प्रिथ्वी संबेलन और उसमें जो था पर्यावरन संद नक्षण की बात की गई उस पर काफी बातचीत हुई और जोड दिया गया तो फिर अगले वर्ष उनीस सो तिरानवे में 29 दिसंबर को पहली बार जैविविद्धिता दिवस मनाया गया और 29 दिसंबर को तब से मनाया जाता रहा लेकिन पिर आया साल 2001 तब से जैविविद् और इस संसार में सभी जीवन को स्थिर बनाए रखने में ये जो जय विविधता है वो एक एहम योगदान निभाती है और ये पारिस्थित की प्रणाली के संतुलन को बना के रखती है विविधन प्रकार के पशू, पक्षी और वनस्पदी एक दूसरे की जरूरतें पूरी क जो कहते है न अगर कोई हट जाए तो पूरा अस्ते वैस्त हो जाएगा क्या बात है कमो भावी बिल्कुल लाग टक्की की बात कहते है आपने तो जो हर बार थीम होती है एक खास तो इस बार की थीम है अग्रिमेंट टू एक्शन बिल्ट बैक बायो डाइवर्सिटी यानि जो बायो डाइवर्सिटी यानि की जैव विवेदिता है उसका पुनर निर्मान करें देको प्रकृति जो हमें देती है उसको तो जैसा का तैसा देती है वैसा तो हम बना नहीं सकते हैं लेकिन उसे खोने से उसे नश्ठ होने से तो हम बचा सकते हैं तो उसी को पुना हम उ उससे फोरण निपटना बहुत जरूरी है बहुत सारे पौधों और जानवरों की जो प्रजातियां है वो विलुप्त होने के कागार पर है और कुछ तो विलुप्त हो भी चुकी है जैविविदिता की कभी होने से ही बाढ़, सूखा, आधी, तुफान मतलब ये जो जैविविदिता को सरक्षन देनी की पहल करना बेहत जरूरी है बिल्कुल और जैविविदिता के संरक्षन से क्या-क्या फायदे हो सकते हैं देखो एक तो उत्पादक्ता में वृद्धी होती है इसमें हर छोटी से छोटी प्रजाती का योगदान जरूरी होता है बड़ी पुचारा, इंधन, नौशदी, लकडी जैसे बहुत सारे उत्पाद हैं जो कि इसी जैविविदिता से हमें प्राप्त होते हैं तो पर्यावरण संतुलन बनाए रखने के साथ ही प्रदूशन, नियंत्रन और जल, म्रदा और वायू संरक्षन में भी जैविविदिता सहाय होती है, बिल्कुल हमें एक ऐसे पर्यावरण का निर्मान करना है जो जैविविदिता में सम्रिद्ध हो, टिकाउ हो और साथ ही आर्थिक गदिविदियों के लिए हमें जो अवसर है अलग-अलग वो प्रदान कर सके, और इसके महत्व को भी समझना है जैसे जो हड होते है जो पानी को जहां पर प्रकृतिक रूप से जो पानी जमा हो जाता है दलदल सी बन जाती है, वो सब चीजें ऐसी होती है जो जरूरी है और अगर इन्हें हम मिट्टी से हमने पाट कर बरूची उची बिल्डिंग्स बना दी और बाद में फिर समुद्र का पानी अंदर लेकिन हमने उसके साथ छेड़ खानी की उसी तरह जैसे हम मदमख्यों की बात करते हैं तो वो अपने आप में कितना एहम स्थान रखती हैं अभी अगर उनका असित्व खतम हो जाए तो सबसे जरूरी चीज है जिससे फूल बनते हैं फल बनते हैं जो उत्पादक्ता होती ह पेड़ों से पौधों से फसलों से वो ही खतम हो जाएगी क्यूंकि मदमख्या परागण में एहम भूमिका निभाती हैं और फिर मीठा मीठा शहत के लिए हमारी मीठी मीठी शहत जैसी भोजाई है वो कहा से आएगी हमें तो यही चिंता हो रही है वैसे हमारे एक साथी न ना हो उनका और उनके जंगल विस्तार की सुरक्षा के प्रति भी हमें जागरूख बनने की और दूसरों को प्रोचसाहित करने की जरूरत है यह बहुत अच्छी बात कही है कि खुद भी जागरूख रहें और दूसरों को भी प्रोचसाहित करते रहें बिल्कुल भाई यह बात है कि ये एक दूसरे का हाथ मिला कि ही जो होता है ना कि काम आगे बढ़ता है बात तो यही है राजल दीदी कि जैसे प्रकृति ने हमें ये सब कुछ दिया सारी चीजें दी और हमने कहीं न कहीं थोड़ी बहुत छेड़ खाने की जिसका खामियाजा हम भुकत रहे हैं ल है राजल दीदी हमें तो पूरा भरोजा था कि गीत आप हमारी पसंद कहीं सुनाएंगी बहुत जाई खुम मीठी मीठी बाते बनाती हैं तो उन बातों को निभाते भी हैं बिल्कुल भरोजा कायम रखना है कि नहीं लेकिन एक बात है ये भी तो बता दीजे ना कि अगर ह हम बात बनाते हैं मीठी मीठी तो निभाते भी हैं लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो सिर्फ मीठी बाते बनाते हैं निभाते नहीं तो उन पे भरोसा ना करें भाई ये तो व्यक्ति दर्व्यक्ति निर्भर करता है और पार्खी जो नजर होती है न वो उसकी जरूरत आन यह चाह रहे हूं कि खटा मिठा होना चाहिए रिष्टा वो तो है खटा मिठा होना चाहिए तभी रिष्टे में असली स्वाद असली मजबूती आती है लेकिन खटास और मिठास के साथ साथ कुछ ऐसी बाते भी रिष्टे में जरूर होनी चाहिए जैसे आपसी समझतारी भ विश्वास भी हो फिर आ गया ना भरोसा तो बहुत आई तो भरोसे की दिवानी है और वाकई भरोसे के बारे में जब भी बात होती है तो बहुत सारी कहानिया से याद आने लगती है लेकिन उन कहानियों में भी यही बात होती है कि भरोसा और यह भरोसा सिर्फ दूसरों पर नहीं बलकि खुद पर भी जैसे हमारे एक साथ ही ने लिखा भी है ये बात कि जैसे अगर भरोसा करना है तो ये शब्ध ही अपने आप में वजन लिये हुए है भरोसा दिलाना और करना दोनों ही बहुत मुश्किल है इसलिए आज के समय में अच्छे से सोचकर ही भरोसा करें किसी पर कई बार दोस्तों आँखों देखी भी हमारी गलत फहमी ही और कानों सुनी बातों पर तो कभी भी ध्यान ना दे मनुश्का सभाव होता है कि हम लोग बहुत जल्दि ही किसी ने दौासु भा दिया तो सूचते है कि बहुत दुख है जीवा है उसे और बिन्तником तो कहते हैं कि उसका वो जाने हमें जो बनना है हम कर लेते हैं भाई ये तो इनकी बात है वैसे भरोसा जो है एक ऐसा बंधन है जिसे बनाने में बरसो लग जाते हैं राजुल देदी लेकिन तोड़ने में एक सेकंड भी नहीं लगता और इसलिए कहा जाता है कि जीवन में भ नहीं बन सकता भोजाई ये बताओ बिल्कुल कुछ भी बन सकता है सब कुछ कर सकता है और जब एक खिलाडी मैदान पर उतरता है तो उसके जो प्रशिक्षक हैं उन्हें भरोसा रहता है कि सिखाया हुआ व्याट्स नहीं जाएगा और वो खिलाडी जब स्वय मैदान में ये सब भरोसे तो रहता है बोजाई लेकिन सबसे पहले हुद पे भरोसा रहता कभी मैदान में उतरता है वो तो है तो भाई ऐसा ही भरोसा लेकर मैदान में उतरी हौकी खिलाडी डीपीका ठाकूर और उन्होंने एक रिकौर्ड बकाईदा बनाया सच मुछ हमारी ये जो इए बधाई की पात्रह रों हमारे कुछ साथियों ने बधाई भी दी है इन्होंने 200 मैच पूरे किए इस बारे में बधाई भी दी है हमारे कुछ साथियों ने दीपिका ठाकुर महिला हौकी टीम की एक ऐसी खिलाडी हैं जिन्होंने 2003 से नियमित तोर पर वरिष्ट महिला हौकी टीम की सद्द से वो रही है और जैसा कि हमने बताया 200 मैच खेले और 24 गोल किये और साल 2003 में अपनी हौकी स्टिक का अंतर राश्ट्री है स्थर पर उन्होंने लोहा मनवाया उनका जन्म साथ फरवरी 1989 को हुआ हरियाणा के यमना नगर के उस हिलाके में दीपी का ठाकुर ने बच्पन में कभी हौकी खिलाडी बनने का सपना देखा ही नहीं था लेकिन जब छटी कक्षा आई तो पढ़ाई के दौरान उनका ध्यान हौकी की ओर गया और प्रेणा स्रोध बने उनके चचेरे भाई वो खेलते थे हौकी और उनकी हौकी टिम भी थी तो घर और आसपास का महल तो अनुकूल नहीं था लेकिन स्कूल में हौकी खेलने की अन कॉमनवेल्थ तीन वर्ल्ड कप और तीन एशियन गेम्स तक पहुंची वो 2006 विश्व कप के अलावा उन्होंने साल 2010 के एशियाई खेलों में भारत की ओर से वो नेत्रतों किया था उन्होंने खेली थी वो उपलबदियां तो बहुत सारी जोड रही थी लेकिन उनके सामने चुनौतिया भी कम नहीं थी 2014 के एशियाई खेलों में भारत की तरफ से खेलने के बाद दीपिका ठाकूर जब घर पहुंची तो घर पर इंतजार कर रहा था शादी का प्रस्ताओ मा और उनके घर वाले कह रहे थे कि तुरन जल्दी से जल्दी शादी करनी होगी और इधर था रियो ओलंपिक उसमें क्वालिफाई करने का समय आ गया था तब भारतिय टीम का रियो ओलंपिक में जब जाना तै हो गया तो दीपिका ठाकूर ने शादी अपनी ठाल दी ताकि वो पूरा ध्यान और समय अपने खेल पर लगा सके और बतौर हिलाड़ी अपनी भूमिक को समझते हुए दीपिका ठाकूर ने 2017 में विवाह किया खेल के प्रती उनका जो समर्पन है वो नतीजों में दिखा साल 2018 के एशियन गेम्स में रजत पदक जीता उन्होंने 2016 में महिला होकी टीम ने चेंपियन्स ट्रॉफी का खिता और इस मैच में दीपिका ठाकूर सरवो कर मेजबान टीम की देश की टीम को हरा कर उन्होंने तामर पदक पर कबजा किया और इस जीत में दीपिका ठाकूर का एहम रोल रहा था वैसे उन्होंने अपना दोसोंवा मैच टीम के साथ महिला होके विश्व लीग राउंड टू में कनाड़ा में चिली के खिला था जिस खीली के साथ रैलवे में नौकरी ओर घर समालने वाली रेलवे में नौकरी करती हैं घर भी समालती है धार खो सूपर बिल्कुल और यही तो होता है ना कि उन्होंने एक तरह से खुद पर भरुसा था तभी वो इस सब कर पाई तो राजल दीदी नाव तो तभी चले की नाव चलाने वाले पर भरुसा होगा अपने बाजुओं पर अपनी पतवार पर वैसे किसी पर भरोसा करना एक दिल और दिमाग को साथ लेकर निर्णे लेना बहुत नाजुग निर्णे होता है ऐसा हमारी एक सखी कह रही है और कुछ अर्ज किया है इन्होंने क्या बात है बहुत अच्छी बात है यह तो बहुत अच्छी बात है और हमारे एक सोता ने लिखा है कि करीब 6 महीने से हमारे घर के OTS के सलियों पर मदुमक्यों ने च्छता बनाया हुआ है हम उन्हें बिना भगाए पाल रहे है अब वो बहुत ही बड़ा सुन्दर दिख रहा है दूसरे को भी दिखाते हैं कि देखो इससे हमें कोई परिशानी नहीं है और हमारा भरोसा आप भी कायम है ना हम उसे छेड़ते हैं ना हमें वो कोई नुकसान करती है कितनी प्यारी बात है तो देखो मदूबक्यों की बात आपने कही ना भोजाई भोजाई की बात वैसे सब लोग मानते हैं आप भी तो मानती है क्या करें ना भोजाई भोजाई की बात तो माननी ही पड़ती है भई भरोसा होता है ना ना देखो ना हमारे एक साथी ने लिखा भी है कि भरोसा सब पर कीजे पर साथधानी से क्योंकि कभी-कभी खुद के दान भी जीब को काट लेते हैं क्योंकि उमीद और भरोसा कभी गलत नहीं होते हैं यह हम पर निर्वर करता है कि हमने किस से उमीद की और किस पर भरोसा किय और भरोसा खुद पर करो तो ताकत बन जाता है और दूसरों पर करो तो कमजोरी यह तो बात है तो भाई इसलिए सोस समझ कर भरोसा करना चाहिए लेकिन जो भरोसे की बात जब भी आती है तो सबसे पहले मन में बात यह आती है कि आखिर भरोसा में ऐसा क्या है कि ये पूंजी बन जाता है लेकिन अगर ध्यान से देखा जाए बोचाई तो सबसे बड़ी पूंजी ये बन जाता है क्योंकि हम ये जो पूंजी बनाते हैं वो अपने वेवहार से बनाते हैं खुद से बनाते हैं जो हम हैं उसी से हो हमारी पूझी बनती है कहीं से धन नहीं आता कहीं से कोई और चीज नहीं आती कोई जेवर नहीं होते जिन से पूझी बनी हो जो हमारा व्यवहार है हमारा व्यक्तित है उसी से भरोसा भरोसे की पूझी बनती है और वही बात है कि जमा बहुत शक्तिशाली शब्द है ये अपने आप में अगर भरोसा नहीं है तो भाई कोई भी रिष्टा नहीं है और वैसे भरोसा राजुल दीदी सच्चाई की बुनियाद पर ही डिका रहता है और ऐसी ये चीज है जिसके तूटने पर कोई आवास तो नहीं आती लेकिन उसक ये कहा गया है कि भरोसा तोड़ना नहीं चाहिए वैसे श्री अर्विंद ने कहा है कि वो लोग सबसे ज्यादा सुखी रहते हैं जिनका विश्वास चट्टान की तरह मजबूत होता है भरोसे की ताकत समय के साथ कम नहीं होती बलकि बढ़ती ही है और इसलिए जब पर इसलिए जीवन में व्यक्तित्व और वहवार कैसा होना चाहिए ऐसा होना चाहिए कि विश्वस नियता जो है वो बनी रहे लोग भरोसा करें आप पे और विश्वास रूपी पूंजी को संजो कर रखने का हमें प्रयास निरंतर करते रहना चाहिए भई दुनिया में अच्छे लोगों की संख्या बहुत है अपने और अपनों के विश्वास को मिरग मरीची का ना समझ कर उस पर खरा उतरने का यतन हमें लगातार करते रहना होगा मतलब ये है कि कोई बड़ा नुकसान ना हो इस बात का त्यान रखना है लेकिन जो अपने हैं उनकी बात पर तो भरोसा करना ही होगा नहीं तो संबंदों में दरार आती है तो जो बहुत करीब के लोग हैं उनके भी तो भरोसे का ये जो होता ना गोंद जोडने वाला ये तो होना ही होना चाहिए अब ये जो भरोसा की दौलत है ये जो पूंजी है ये ऐसे ही नहीं कमाई जाती ना ऐसे ही बांटी जाती है दूसरों पर विश्वास कीजे लेकिन अंध विश्वास ना कीजे जो भी व्यक्ति ऐसा करता है उसे सिर्फ दुखों का सामना करना पड़ता है ऐसे लोगों से गुद्धी को अपने स्वार्थ के लिए इधर उधर कर देते हैं मतलब उस पर हावी होने की कोशिश करते हैं कान भरने वाली बात तो भई ऐसा करने से वचें जिससे भरोसा तूटे और विश्वास तूटने की आवास किसी को सुनाई तो देती रही लेकिन जिसका विश् विश्वास खुद पर उसका विश्वास हटने लगता है और वो हमेशा बोखलाया सा रहता है मतलब समझ में नहीं आता कि क्या करें किस पर भरोसा करें किसकी बात सुनें न सुनें जैसे कहानी थी ना एक बाबा भारती और डाकू खड़क सिंग की कहानी हार की जीत हार की क्या आयात दिलाया तो बताओ कम मुबाजाई भरोसे की बात हम लोगों ने बहुत कर ली है लेकिन अभी भरोसे के बारे में जो संदेश है वो बहुत सारे बचे हैं बिल्कुल पढ़ दे बिल्कुल ईश्वर को आखरी उश्वर की आखरी उमीद नहीं पहला भरोसा होता है क्योंकि वो छोटे स्वार्थ के लिए अच्छे इंसान को खो देता है अगर कोई आप पर भरोसा करता है तो यह उसकी मजबूरी नहीं है वो तो आपके साथ लगाव और विश्वास करता है बिल्कुल तो भाई जैसे वही हुआ था ना जैसे बाबा भारती ने अपन क्योंकि लोगों का भरोसा उठ जाएगा और फिर वो कभी किसी दीन दुखी की सेवा नहीं करेंगे बिल्कुल सही बात तो भरोसे में वड़ी ताकत होती है राजल दिदी और हमें पूरा भरोसा है आप पे किस बारे में भाई कहानी का इंतिजार कर रहे हैं हम श्रोता कथा सुधा भाव भरी कहानियों का सागर जिसकी लहरे कभी मुस्कुराहर सजाएंगी तो कभी आँखें नम कर जाएंगी सामाजिक सरोकार से लेकर परिबार तक की होंगी बाते कुछ मनुरंजन होगा तो कुछ सीख भी मिल जाएगी हर बार नई अनसुनी कहानी की अलग अन्दाज में होगी बयानी कहानी की मौलिक्ता बनाए रखते हुए श्रोताओं के लिए कारिक्रम रोजक और सुगम हो इसलिए कहानी में थोड़े बहुत बदलाओं किये गए हैं आशा है आपको कथा सुधा में डूबना अच्छा लगेगा पिछले सप्ता कथा सुधा के प्रथम अंक में प्रसिद्ध साहित्तिकार विशंबर नाथ शर्मा कौशिक की लिखी कहानी ताई का पहला भाग आपने सुना आईए आज इस कहानी का दूसरा और अंतिम भाग सुनते हैं कहानी ताई के पिछले भाग में आपने सुना रामजी दास अपने छोटे भाई की संतान के साथ बड़ा सनेह रखते हैं परन्तु उनकी पत्नी रामेश्वरी को संतान हीन तक खटकती है तभी उसके व्यवहार में भतीजे को लेकर भी प्रेमभाव नहीं जाकता और रामजी दास उन्हें संजाते रहते हैं अब उससे आगे शाम का समय था रामेश्वरी खुली छट पर बैठी हवा खा रही थी पास उनकी देवरानी भी बैठी थी दुनों बच्चे छट पर दौड़ दौड़ कर खेल रहे थे रामेश्वरी उनके खेल को देख रही थी इस समय रामेश्वरी को उन बच्चों का खेलना कूदना बड़ा भला मालूम हो रहा था हवा में उड़ते हुए उनके बाल कमल की तरह खिले हुए उनके नन्हे नन्हे मुख उनकी प्यारी प्यारी तोतली बातें, उनका चिलाना, भागना, लोड़ जाना इत्यादी कृड़ाएं उनके हृदे को शीतल कर रही थी। सहसा मनोहर अपनी बहन को मारने दोड़ा, वो खिलखलाती हुई दोड़ कर रामेश्वरी की गोद में जागिरी। उसके पीछे पीछे मनोहर भी दोड़ता हुआ आया और वो भी उन्हीं की गोद में जागिरा। रामेश्वरी उसमें सारा द्वेश भूल गई, उन्होंने दोनों बच्चों को उसी प्रकार हिर्दय से लगा लिया, जिस प्रकार मनुष्य लगाता है, जो की बच्चों के लिए तरस रहा हो। उन्होंने बड़ी सर्त्रिश्णता से दोनों को प्यार किया। उसमें यदि कोई अपरीचित मनुश्य उन्हें देखता तो उसे ये विश्वास होता कि रामेश्वरी उन बच्चों की माता है। दोनों बच्चे बड़ी देर तक उसकी गोद में खेलती रहे। सहसा उसी समय किसी के आने की आहट पाकर बच्चों की माता वहाँ से उठकर चली गई। पती को बच्चों में मगन होते देखकर उसकी भोहें तन गई। बच्चों के प्रती हिर्दय में फिर वही घणा और द्वेश का भाव जाग उठा। बच्चों को रेल गाड़ी देकर बाबु साहब रामेश्वरी के पास आए और मुस्कुरा कर बोले। रामेश्वरी आज तो तुम बच्चों को बड़ा प्यार कर रही थी। इससे मालुम होता है तुम्हारे रिदय में भी उनके प्रती कुछ प्रेम अवश्य है। रामेश्वरी को पती के ये बात बहुत बुरी लगी। उसे अपनी कमजोरी पर बड़ा दुख हुआ। किवल दुख ही नहीं हुआ, अपने उपर क्रोध भी आया। वो दुख और क्रोध पती के उक्तवाकिसे और बढ़ गया। उसकी कमजोरी पती पर प्रगट हो इसलिए मैं कहता हूँ कि अपनी संतान के लिए सोचना व्यर्थ है। यदि तुम इनसे प्रेम करने लगो तो तुम्हें ये ही अपनी संतान प्रतीत होने लगेंगे। मुझे इस बात से बड़ी प्रसन्नता है कि तुम इनसे स्नेह करना सीख रही हो। इन्हें मौच भी नहीं आती। मर्द आएं और बाप कटे किसी तरह से। आठों पहर आठों पहर आखों के सामने रहने से अब प्यार को जी लजाई उठता है। अब इनके मारे कलेजा और भी जला करता है। चिपाने के आवश्यक्ता भी नहीं है। मुझे क्या पढ़िये? मुझे क्या पढ़िये जो मैं प्रेम करूँगी? बैया इनका प्रेम तुम ही को मुबारक रहे। निकोड़े कहीं के। अब या आके घुसते हैं? अब एक घर में रहने में कभी कभी ये हसना बोलना पड़ता ही है। परसों की बात है? जरा यूही धकेल क्या दिया? उस पर तुमने सैकणों बाते सुनाई? मेरे प्राह तो संकट में हैं, न योँँचैन न वोँँचैन। तो अब बाबु सहाब को पत्नी के वाकि सुनकर बड़ा क्रोध हाया। उन्होंने करकश स्वर में कहा। नजाने कैसे रिदे की स्त्री है? अभी अच्छी खासी बैठी बच्चों से प्यार कर रही थी, मेरे आते ही गिरगिट की तरह रंग बदलने लगी। अपनी इच्छा से चाहे जो करे, पर मेरे कहने से बल्लियों उच्छलती है। नजाने मेरी बातों में कौन सा विश खुला रहता है, यदि मेरा कहना ही बुरा मालूम होता है तो ना कहा करूँगा। पर इतना याद रखो कि अब कभी इनके विशय में निगवडे सिगवडे इत्यादी अपशब्द निकाले तो अच्छा नहोगा। तुमसे मुझे य इसका कोई उत्तर नहीं दिया, अपने शोब और क्रोध को वे आँखों द्वारा निकालने लगी। जैसे ही जैसे बाबु राम जिदास का स्नेह दोनों बच्चों पर बढ़ता जाता था, वैसे ही वैसे रामेश्वरी के द्वेश और घ्रना की मात्रा भी बढ़ती जाती परायह बच्चों के पीछे पती पत्नी में कहा सुनी हो जाती थी और रामेश्वरी को पती के कटूवचन सुनने पड़ते थे, जब रामेश्वरी ने ये देखा कि बच्चों के कारण ही वो पती की नजर में गिरती जा रही है, तब उनके हिर्दे में बड़ा तूफान उन्होंने ये सोचा, उस दिन में घीके दिये जलाओंगी, सब कुछ इन लोगों की बज़े से हो रहा है, इन्होंने ही मेरे घर का सत्यानाश कर रखा है। का भाई की संतान के प्रती अनुराग इत्यादी, कुछ देर बाद जब उनके विचार स्वयम उन्हे को कश्ट दायक प्रतीत होने लगे, तब वो अपना ध्यान दूसरी और लगाने के लिए टहलने लगी। वो टहल ही रही थी कि मनोहर दोडता हुआ आया, मनोहर को देखकर उनकी ब्रिकुटी चड़ गई। और वो चट की चहार दिवारी पर हात रख कर खड़ी हो गई। संध्या का समय था, आकाश में रंग बिरंगी पतंगे उन रही थी, मनोहर कुछ देर तक खड़ा पतंगों को देखता और सोचता रहा कि कोई पतंग कट कर उसकी चट पर गिरे, क्या आनंद आवे। देर तक गिरने की आशा करने के बाद दोड़ कर रामेश्वरी के पास आया, उनकी टांगों में लिपट कर बोला। ताई ताई हमें पतंग दिला दो। चाहर, जा, अपने ताउ के पास जा, जा अपने ताउ से मांग जाकर, जा। मनोहर कुछ अप्रतिबसा होकर फिर आकाश की ओर ताकने लगा, थोड़ी देर बाद उससे फिर ना रहा गया, इस बार उसने बड़ी लाड में आकर अत्यंत करून स्वर में कहा, इस बार उसकी भोली प्रार्थना से रामेश्वरी का कलेजा कुछ पसीज गया, वो कुछ देर तक उसकी ओर स्थिर द्रिश्टी से देखती रही, फिर उन्होंने एक लंबी सांस लेकर मन ही मन कहा, ये मेरा पुत्र होता, तो आज मुझसे बढ़कर भागयावान इस तरी संसार में दूसरी इन्ना होती, निकोडा, मरा कितना सुन्दर है, और कैसी प्यारी प्यारी बाते करता है, यहीं जी चाहता है कि बस उठा कर चाहती से लगा ले, यह सोचकर वो उसके सिर पर हाथ फेरने वाली थी, कि इतने में ही उन्हें मौन देखकर वो बोला, जो तुम पतन नहीं दिलाओगी, ताउजी से कहें तुम्हें बहुत-बहुत पिटवाएंगे, यद पी बच्चे की इस भोली बात में भी मधुर्ता थी, तथा पी रामिश्वरी का मूँ कुरोध के मारे लाल हो गया, वो उसे जड़क कर बोली, जा कहें दे अपने ताउजी से, देखें, जा, वो मेरा क्या कर लेंगे, जा कहें दे, बढ़ाया ताउवाला, इधर रामिश्वरी ने सोचा, ये सब इनी के दुलार का फल है, बड़े आयताउजी, नहीं तो ये बालेश्ट भर का लड़का, इस तरह से मुझे धमकाता, इश्वर करे इस दुलार पर बिजली तूटे, उसी समय आकाश से एक पतंग कटकर उसी छट की ओर आई, और रामिश्वरी के ऊपर से होती हुई छज्जे की ओर गई, छट के चार ओर चहार दिवारी थी, जहां रामिश्वरी खड़ी हुई थी, वहां केवल एक द्वार था, जिससे छज्जे पर आ जा सकते थे, रामिश्वरी खड़ी देखती रही, मनोहर उसके पास से होकर चज्जे पर चला गया, और उससे दो फीट की दूरी पर खड़ा होकर पतंग को देखने लगा, पतंग चज्जे पर से होती हुई नीचे घर के आंगन में जा गिरी, एक पैर चज्जे की मुंडेर पर रखकर मनोहर ने नीचे आंगन में जाका और पतंग को आंगन में गिरते देख, वो प्रसनता के मारे फूला न समाया, वो नीचे जाने के लिए शीगृता से घूमा, परंतो घूमते समय मुंडेर पर से उसका पैर फिसल गया, वो नीचे के ओर चला, नीचे जाते जाते दोनु हा इतना को देखा, उसके मन में आया कि अच्छा है, मरने दो, सदा का पाप कट जाएगा, यही सोचकर वो एकशन रुकी, इधर मनोहर के हाथ मुंडेर पे से फिसलने लगे, वो अत्यंत भय और करुन नेत्रू से रामिश्वरी की ओर देख कर चिलाया, ताई बचाओ गिर आ आखें मनोहर की आँखों से जा मिली, मनोहर की वो करुन दृष्च की देख कर रामिश्वरी का कलेजा मू में आ गया, उन्होंने व्याकुल होकर मनोहर को पकड़ने के लिए अपना हाथ बढ़ाया, उनका हाथ मनोहर के हाथ तक पहुचा ही था कि मनोहर के हाथ से मुंडेर चूट गई अधाई वो नीचे आगिरा रामेश्वरी चीख मार कर चज्जे पर गिर पड़ी रामेश्वरी एक सप्ताह तक बुखार से बेहोश पड़ी रही कभी-कभी जोर से चिल्ला उठती थी और कहती थी देखो देखो वो गिरा जा रहा है उसे उसे बचाओ अरे दोड़ो दोड़ो मेरे मनुवर को बचा लो बेटा मनुवर बेटा मनुवर मैंने तुझे नहीं बचाया कोई कोई बचा लो हाँ मैं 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 ताई मैं चाहती तो बचा सकती थी लेकिन आए मैंने देर कर दी मनोहर की टांग उखड़ गई थी टांग बिठा दी गई और वो फिर अपनी असली हालत पर आने लगा एक सप्तहा बाद रामेश्वरी का ज्वर कम हुआ अच्छी तरह होश आने पर उनोंने पूछा मनुहर रामेश्वरी के पास लाया गया रामेश्वरी ने उसे बड़े प्यार से हिर्दय से लगाया आखों से आसूं की जड़ी लग गई हिचकियों से गला रुंद गया रामेश्वरी कुछ दिनों बाद पूर्ण स्वस्थ हो गई अब वो मनुहर और उसकी बहन चुनने से द्वेश नहीं करती और मनुहर तो उसका प्राणा धार हो गया उसके बिना उन्हें एक शन भी कल नहीं पड़ती आज कथा सुधा मेह ने सुनी सुप्रसिध कथाकार विशंभरनाच शर्मा कौशिक की लिखी कहानी ताई पात्रपरिजय इस प्रकार है ताई रामेश्वरी रेणू चतुर्वेदी ताउ रामजी दास जैंद पात्रिकर बालक मनुहर प्रज्वल सिंग सूत्रधार जीश्याम प्रस्तुति सहयोक आकांग्षा सिंग प्रस्तुत करता अनुश्री पाठक परिकल्पना और निर्देशन रेणू चतुर्वेदी तो भोजाई हमने तो कहानी ताई का दूसरा भाग सुन लिया और कैसी दिल दहला देने वाली ये घटना हुई कि जो जितना वहमना से था ताई का वो सारा धूल गया जो भावनाई होती है न राजुल दीदी उनका छोर नहीं रहता मतलब कब कौन सी भावना आप पर हावी हो जाए एक तरफ तो देखिए न ताई के बैर हिरदे में कहीं न कहीं बैर था है न लेकिन जब उन्होंने अपने सामने बालक को गिरते देखा तो वो जो ममता जो थी जो दबी पड़ी सी कहीं वो उभर कर वाहर आई बिल्कुल तो भई कथा सुधा में आगे भी और कहानिया होती रहेंगी और हम लेकर आते रहेंगे लेकिन बात जब हम भरोसी की करते हैं तो हमारे एक साथी ने लिखा है कि कभी कभी लोग बातों बातों में कहते हैं कि इस पागल का कोई भरोसा नहीं है लेकिन तब लोग ये भूल जाते हैं कि किसी के भरोसे नहीं से पागल कर दिया होगा पेड की शाखा पर बैठा पक्षी कभी भी डाल हिलाने से नहीं ररता क्योंकि पक्षी डाली पर नहीं अपने पंखों पर भरोसा करता है कितनी सही बात है और भाई एक तरह से सही भी है इसमें दो बाते हैं उन्होंने कहीं कि भरोसा तूटने पर वो जो दिल तूटता है ना राजुल देदी फिर भाई जोड़े नहीं जोड़ता जोड़े नहीं जोड़ता लेकिन अगर खुद पर भरोसा हो तो ये भरोसा आसानी से तूटने नहीं पाता तो कि तब भरोसा करना सीख लिया जाता है और वैसे भरोसे को बनाई रखने के लिए जूट से परहेज भी रखना होता है वरना तो बात वही हो जाती है कि शेर आया शेर आया चिलाते रह है समाप्त तो आप सभी को राजुल और कमो का नमस्कार